Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ मेहंदी की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ Nupur Heena मेंहदी से किस तरह से आप बिल्कुल रेड Burgundy Shade पा सकते हैं, इसकी वीडियो शेयर करूंगी। होप गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर Nupur Heena मेंहदी का यूज़ किया है, एलोवेरा और बीटरूट का मैंने यूज़ किया है। नूपुर मेहंदी के मैंने दो पैकेट लिए हैं। ईज़िली लोकल मार्केट स्टोर से आप इसका, इसको बाय कर सकते हैं। लोहे का बर्तन मैंने लिया है। लोहे के बर्तन में मेहंदी अगर हम भिगो कर रखेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। ये Godrej Nupur Heena मेंहदी है, बहुत ही अच्छे वाले इसके रिज़ल्ट है। हीना मेहंदी है, मतलब ना इसका रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आप नेचुरल ब्राउन कलर चाहते हैं तो आप सिंपल मेहंदी को, मेहंदी में कॉफ़ी डालकर लगा सकते हैं। बट मुझे ना रेड Burgundy Shade चाहिए, बिल्कुल नेचुरल रेड शेड चाहिए, इसलिए मैं बीट रूट का इसमें यूज़ कर रही हूँ। बीट रूट को ना आपको ग्राइंड करके उसका जो रस है ना, उसका जो कलर है वो निकाल लेना है। इसमें आपको पानी नहीं डालना है। जो हमने बीट रूट का रस निकाला है उसी से मेहंदी को भिगोना है। इसमें मैंने एलोवेरा, एलोवेरा भी ऐड की है। एलोवेरा हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। हमारे बालों को नेचुरल कंडीशनर करेगी, हमारे बालों को बिल्कुल सॉफ्ट सिल्की स्मूथ बना देगी। मेहंदी ये वाली बड़ी अच्छी है, नेचुरल मेहंदी है, कोई केमिकल वगैरह इसमें ज़्यादा ऐड नहीं है। तो इससे आपके बालों को बड़ा अच्छा एक नेचुरल सा कलर मिल जाएगा। इस तरह से आपको इसे भिगोना है, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है, किसी भी तरह के लम्स ना रहें। तो मैंने ना इसे ओवरनाइट छोड़ा है। आपको ये पास अगर ज़्यादा टाइम नहीं है ना, तीन से चार घंटे इसे भिगो कर रख दें या दो घंटों के लिए इसे भिगो कर रख दें। लोहे के बर्तन में बड़े अच्छे वाले आपको रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। उसी टाइम भिगो कर उसी टाइम अगर आप लगा लोगे ना तो मतलब इतना अच्छा कलर नहीं आता है। तो देखिए मैंने इसे भिगो लिया। अब आपको इसे ढक कर ओवरनाइट छोड़ देना है। ये आपकी मर्ज़ी है कि आपको ओवरनाइट रखना है या फिर तीन चार घंटों के लिए रखना है। बहुत अच्छा वाला रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए मैंने इसे ओवरनाइट छोड़ दिया था और अब आप इसका कलर देखिए, साइड पर, बर्तन के साइड पर बिल्कुल ब्लैक कलर आ गया है। बर्तन का कलर पूरा मेहंदी में आ चुका है। मेहंदी अब इतना अच्छा इसका कलर आएगा ना, क्योंकि हमने इसमें एलोवेरा भी ऐड किया है, बीट रूट भी ऐड किया है, तो हमारे बालों को बहुत सॉफ्ट सिल्की स्मूथ बना देगा। मेहंदी लगाने के बाद ना आप चाहे तो सिंपल पानी से भी हेयर वॉश कर सकते हैं, शैम्पू ना यूज़ कीजिए, जस्ट पानी से हेयर वॉश कर लीजिए और फिर ऑयलिंग कर लीजिए। दो दिन बाद हेयर वॉश करेंगे फिर आपके बालों में ना बिल्कुल पक्का वाला कलर रहेगा। अगर आपको रेड कलर अच्छा नहीं लगता है ना तो आप नेचुरल ब्राउन कलर भी इसी मेहंदी से पा सकते हैं। जस्ट आपको कॉफ़ी ऐड करनी है।
तो मुझे रेड Burgundy Shade अच्छा लगता है मतलब रेड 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 बाल ना जब सनलाइट में ना बड़े अच्छे शाइन करते हैं, मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। अगर आपको ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम है, वाइट हेयर की प्रॉब्लम है, तब भी आप इस तरह से मेहंदी को भिगो कर रख के इसका यूज़ कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए, इस तरह से आपको मेहंदी को लगाना है, बालों की पार्टीशन कर कर के सेक्शन बाय सेक्शन अच्छी तरह से मेहंदी को लगाना है, ताकि अगर आपके ग्रे या वाइट हेयर हैं वो भी आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए, आपके सारे बाल अच्छी तरह से कलर हो जाएं। इस मेहंदी का ना कोई भी नुकसान नहीं है हमारे बालों पे। अगर आपने रिबॉन्डिंग, स्मूथनिंग, कैरेटिन कुछ भी करवाया है तब भी आप मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। अगर हम कलर यूज़ करते हैं ना तो हमारे बाल धीरे धीरे ख़राब होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो अगर आपने रिबॉन्डिंग वगैरह करवाई है तो आप इस तरह से ये वाली मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। बड़ा अच्छा वाला कलर आ जाता है। मुझे नूपुर मेहंदी बहुत अच्छी लगती है। तो मैं ना इस मेहंदी को सिर्फ फ्रंट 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 में लगा रही हूँ, क्योंकि फ्रंट में ना ग्रे हेयर्स काफ़ी ज़्यादा है, हेयर काफ़ी मतलब सफ़ेद बाल बहुत ज़्यादा हैं, तो इसीलिए उन्हें कवर करने के लिए मैं जस्ट फ्रंट पे ये वाली मेहंदी लगा रही हूँ। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग मेहंदी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं, जितनी आपको नीड है उतनी आप यूज़ कीजिए। बहुत रीज़नेबल भी है ये वाली मेहंदी, आपको जस्ट टेन रुपीज़ और फाइव रुपीज़ में भी इसका पाउच मार्केट में अवेलेबल है। हीना मेहंदी है, अच्छी मेहंदी है। तो आजकल तो बहुत तरह की मेहंदी मार्केट में आ गई है, तो आप मतलब ऐसी मेहंदी का यूज़ कीजिए जो आपके बालों को बिल्कुल भी नुकसान ना करे। तो देखिए सारे बालों पर मैंने मेहंदी लगा दी है। तो चलिए गाइज़, हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.